नोकिया स्मार्टफोन की दुनिया का वो आम नाम है जिसे अपने खास फोन के लिए दुनिया भर में पहचाना जाता है। नोकिया पहले भी अपने फोन में इस्तमाल करता रहा है। इसे पिक्चर क्वालिटी काफी एनहेंस हो जाती है। यह फोन फोटेग्रफी के लिहाज से काफी बढ़िया है जो आपके फोटोग्रफी एक्सपियर्स को पूरी तरह बदल कर रख देगा। इस फोन से दूसरे स्मार्ट फोन के मुकाबले जादा बहतर HDR फोटो क्लिक की जा सकेगी। PureView फोन के फ्रेंट में कमपनी ने 20MP का फ्रेंट कैमरा भी दिया है। Nokia 9 PureView के कैमरा सिस्टम को लाइट के साथ मिलकर डवलप किया गया है। हलंकि कमपनी ने इस फोन की परफोर्मेंस के साथ भी कोई समझोता नहीं किया। Nokia PureView में Snapdragon 845 chipset का अस्तमाल किया गया है जो performance के लिहास से काफी बढ़िया है Nokia 9 PureView में 5.99 इंच की OLED डिस्पले मिलेगी जो screen fingerprint reader के साथ आएगी Nokia के इस phone की एक और सबसे बड़ी खुबी ये है कि ये phone wireless charging को भी support करेगा भारत में company's phone का दाम तकरीबन 50,000 रुपे के आसपास रख सकती है ये phone वैसे तो मार्च के महीने से अविलेबल हो जाएगा लेकिन company भारत में इस phone को कब launch करेगी इस बारे में अभी कुछ भी नहीं बताया गया है नोकिया का ये phone limited edition phone होकर companies model का ज़्याद पादन नहीं करेगी लेकिन एक बात तो होते है कि नोकिया अपने phone के जरिये camera smartphone की दुनिया में एक नया bench mark इस्थापित करेगी hs news जहां खबरों का सिलसिला रुटा नहीं latest news और updates के लिए हमारे youtube चैनल को सब्सक्राइब करेग और bell icon को दबाना ना भूले